दोस्तों, आज हम जानेंगे कि जिंदगी क्या है। दोस्तों, जीवन में बिना तकलीफों का सामना किए सफलता प्राप्त नहीं हो सकती। यह भी एक संघर्ष और सफलता की प्रेरणादायक कहानी है। इसे जरूर सुने। एक समय की बात है, एक बार एक लड़का अपने दादाजी से मिलने के लिए गांव गया। उसके दादाजी बड़े ही अनुभवी और बुद्धिमान व्यक्ति थे। एक दिन उसने अपने दादाजी से पूछा, दादाजी, क्या आप मुझे बता सकते हो कि मैं आपकी तरह सक्सेसफुल कैसे बन सकता हूँ? दादाजी मुस्कुराए और उस लड़के को एक पौधे की दुकान ले गए। वहां उन्होंने दो छोटे छोटे पौधे खरीदे और घर आ गए। फिर दादाजी ने एक पौधे को घर के अंदर गमले में लगाया और दूसरे पौधे को घर के बाहर धूप में लगा दिया और लड़की से पूछा, बताओ इनमें से कौन सा पौधा एक सफल और बड़ा पौधा बनेगा? लड़के ने थोड़ी देर सोचा और जवाब दिया, घर के अंदर वाला पौधा, क्योंकि वह सभी प्रकार के खतरों से सुरक्षित है, जबकि बाहर के पौधे को बहुत सारी चीजों से खतरा है, जैसे तेज आंधी, तूफान, बरसात और जानवरों से। दादाजी मुस्कुराए और कहा, चलो देखते हैं भविष्य में इन दोनों पौधों का क्या होता है, और जब तुम अगली बार आओगे तो मैं तुम्हें तुम्हारे सवाल का जवाब भी दे दूंगा। इसके बाद वह लड़का गांव छोड़कर शहर आ गया और अपने स्टडी में व्यस्त हो गए। ठीक दो साल बाद वह फिर अपने दादाजी से मिलने वापस गया और कहा, पिछली बार मैंने आपसे पूछा था कि मैं आपकी तरह सक्सेसफुल कैसे बन सकता हूँ। उस समय आपने कोई जवाब नहीं दिया था, पर आज आपको जवाब देना ही होगा। दादाजी मुस्कुराए और कहा, ठीक है, पर तुम्हें वह पौधा याद है जो हमने लगाया था? तुमने कहा था कि घर के अंदर वाला पौधा घर के बाहर वाले पौधे से ज्यादा सफल और बड़ा पौधा बनेगा। चलो आज देखते हैं। फिर दादाजी ने उस लड़के को घर के अंदर वाले पौधे के पास ले गए। लड़के ने देखा वह पौधा अभी भी उतना ही छोटा था, उसमें कोई ग्रोथ नहीं हुआ था। फिर दादाजी ने उस लड़के को घर के बाहर वाले पौधे के पास ले गए। लड़के ने देखा वह छोटा सा पौधा एक बहुत बड़ा विशाल पेड़ बन चुका है, जिसकी शाखाएं चारों ओर फैली हुई है। फिर दादाजी ने कहा, देखो, घर के बाहर वाले पौधे में बहुत सारी समस्याओं का सामना किया, जैसे आंधी, तूफान, बरसात, तेज धूप इत्यादि, पर इन सभी समस्याओं ने इसकी जड़ों को और भी ज्यादा मजबूत बना दिया है और आज यह इतना मजबूत है कि कोई भी आंधी या तूफान इसका कुछ नहीं बिगाड़ सकते, जबकि जो पौधा हमने घर के अंदर लगाया था वह आंधी, तूफान, बरसात और तेज धूप से पूरी तरह सुरक्षित था, इसलिए वह आज भी छोटा और कमजोर है। हमेशा याद रखना, जब तक आप जीवन में कठिन समय से नहीं गुजरते हो, जब तक आप संघर्ष नहीं करते हो, तब तक आपके जीवन में सफलता नहीं मिल सकती।
यदि आप जीवन में चुनौतियों से डरकर आसान रास्ता चुनते हो जैसे घर के अंदर वाले पौधे ने किया, तो आपको कंफर्टेबल लाइफ मिल जाएगी, पर आप हमेशा कमजोर ही बने रहोगे। और यदि आप जीवन के समस्याओं को चुनौती समझकर डटकर सामना करते हो तो घर के बाहर वाले पौधे की तरह बड़ा मजबूत और सफल बनोगे। समस्याओं से घबराओ नहीं, उसे अपना दुश्मन मत समझो, उसे चुनौती समझो जो आपको स्ट्रांग बनाने के लिए आई है। याद रखना, हर समस्या अपने साथ अनुभव लेकर आती है और आपको अनुभवी बनाती है। जितना अनुभवी बनोगे जीवन में उतने ही सफल बनोगे। इसलिए जीवन के हर एक समस्या को अपने सफलता की सीढ़ी का एक स्टेप समझो और उसका डटकर सामना करो। आपके आसपास बहुत से दुखी है जिन्हें इस वीडियो की जरूरत है, कृपया उन्हें यह शेयर कीजिए। धन्यवाद।